मैं संस्कृत सब्जेक्ट का प्रश्न बैंक देख रहा था और ये जो संस्कृत सब्जेक्ट का प्रश्न बैंक है ये कक्षा 10वीं वालों का है और cgboard वालों का है, ठीक है, छत्तीसगढ़ बोर्ड का, मध्य प्रदेश बोर्ड का नहीं है। मध्य प्रदेश बोर्ड का मैं अलग से प्रोवाइड करता हूँ, तो अभी मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ छत्तीसगढ़ बोर्ड वालों का। तो छत्तीसगढ़ बोर्ड वालों को मैं यहाँ पे, अ, संस्कृत सब्जेक्ट का प्रश्न बैंक का कुछ टॉपिक है वो दिखाना चाहता हूँ। जब भी मैं आप लोगों को आईएमपी सूची टिक कराता हूँ तो मैं बहुत कम देता हूँ, कम पढ़े और बहुत अच्छा नंबर लाए, मेरा मानना यही है, ठीक है। लेकिन प्रश्न बैंक जिन्होंने बनाया ना, इसमें टोटल 72 पेज है प्रश्न बैंक में, और वो पूरा का पूरा प्रश्न है और सबको ढूंढ के आपको बनाना है उत्तर। अब यहाँ पे देखो ढूंढ के बनाना है, कितना टफ कर दिया है और कितने प्रश्न आएंगे, 4 प्रश्न। पढ़ना कितना है मैं आपको अभी दिखाता हूँ। देखो 15 जो पार्ट टॉपिक है प्रश्न बैंक में, पाठ आधारिता प्रश्न लिखा हुआ है, तो ये सभी के सभी पाठ आधारित प्रश्न है। पढ़ना कितना है देखो, यहाँ पे टोटल 12 तक दिखाई दे रहा है। आपको कुछ नहीं करना, इसको देखना भी नहीं, मैं आपको क्या दिखाना चाहता हूँ ये मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। देखो कुल प्रश्नों की संख्या मैं आपको बताना चाहता हूँ, कितने प्रश्न हैं, कितने प्रश्न आएगा और कि, कितने प्रश्न यहाँ पे दिया है, 101 प्रश्न दिए हुए हैं। और प्रश्न कितना आएगा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ से जो प्रश्न आएगा वो आएगा 4 प्रश्न आएगा, 5 आएगा लेकिन 4 बनाना, और हर एक प्रश्न एक एक नंबर के रहेगा। कितने नंबर का, एक एक नंबर का। और 101 प्रश्न जब आप इसे पढ़ोगे, 101 प्रश्न को, तो कितना नंबर मिलेगा, 4 नंबर। अब इन्हें शर्म तो आना चाहिए यार बोर्ड वालों को, ऐसा तो करना नहीं चाहिए। संस्कृत सब्जेक्ट एक तो टफ होता है और पूरा पढ़ना पड़ता है, उसके बाद कितने प्रश्न आएगा, 4 प्रश्न आएगा और 101 प्रश्न पढ़ने पर। तो ये तो गलत है ना, ये तो नाइंसाफ़ी आप लोगों के साथ, मैं भी मानता हूँ। और मैं इसे इसलिए देख रहा था क्योंकि यहाँ पे जो प्रश्न है, यहाँ से कम से कम 35 प्रश्न होगा तो मैं आपको यहीं से पूरा प्रश्न प्रोवाइड करता, लेकिन इनके आने की भी संभावना कितना है किसी को पता नहीं। आएगा प्रश्न, मुझे पता है 4 प्रश्न यहाँ से अटेम्प्ट होंगे, नहीं होगा वाले बात नहीं होगा, लेकिन 101 प्रश्न को पढ़ना और सिर्फ 4 प्रश्न फंसना, ये तो बहुत बड़ी बात हो गई ना। और बहुत मेहनत करने वाला काम है। कम मेहनत करो और ज़्यादा नंबर पाओ, ये मायने रखता है। कम मेहनत करके बहुत अच्छा नंबर लाना, ये जो है ना, ये क्या कहते हैं, आम, आम के आम गुठलियों के दाम कहते हैं ना, यही ये तरीका है कि कम भी पढ़ाई करो और अच्छा स्कोर भी हासिल करो। तो मेरा मानना यही है और मैं इसी आधार पे चलता हूँ। आप लोगों को जितना भी पेपर मतलब आईएमपी सूची प्रोवाइड करता हूँ, पेपर में आने वाले प्रश्नों की जानकारी बताता हूँ, ये कम पढ़ाई करके बहुत अच्छा नंबर लाने, क्योंकि ज़्यादा पढ़ने से कोई बेनिफिट नहीं। आप लोगों को पता नहीं है, जब आप लोग 11वीं में जाओगे बहुत से बच्चे जो है साइंस लेगा ना, साइंस लेगा, बुक पढ़ोगे, बुक पढ़ने वाला जो व्यक्ति है वो परीक्षा बोध पढ़ने वाले व्यक्ति से कम नंबर पाएगा। तो कौन ज़्यादा पा रहा है? परीक्षा बोध पढ़ने वाला। बुक पढ़ने वाला तो सबको पढ़ रहा है ना, पर वो ज़्यादा क्यों नहीं पा रहा है? इसीलिए क्योंकि ज़्यादा जो प्रश्न है वो बुक से नहीं आते हैं, कहाँ से आते हैं? परीक्षा बोध से आते हैं। तो परीक्षा बोध ही पढ़ेंगे।
ऐसा हुआ है, कॉलेज में भी मैं पढ़ा था, मैं कॉलेज में कॉलेज में जब मैं पढ़ रहा था तो मैं परीक्षा बोध पढ़ा, तो मैं जब गणित का पेपर दिलाने जाता था, जिसका मैंने बुक पढ़ के गया था ना, सबसे कम नंबर उसमें आया था, और सबसे ज़्यादा नंबर जिस जिसमें मैं तीन पेपर होता है कॉलेज में मैथ्स में, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, तो पहला पेपर मैंने पूरा बुक पढ़ा था, बुक पढ़ा था, सबसे कम नंबर उसमें पाया था। फिर सेकंड जो है उसमें मध्य आधा बुक और आधा आधा परीक्षा बोध, दोनों को मिला के पढ़ा था। कुछ कुछ प्रश्न वहाँ पे बुक में नहीं था और कुछ कुछ प्रश्न परीक्षा बोध में नहीं था, तो मैंने सोचा चलो दोनों मिला के पढ़ते, तो बीच वाला नंबर उसमें था, और जिसमें पूरा का पूरा मैंने परीक्षा बोध पढ़ा था, सबसे ज़्यादा नंबर उसी में पाया था। तो ये तरीका होता है, और इस तरीके के आधार पर मुझे एक चीज़ पता चला कि सबसे ज़्यादा प्रश्न बुक से नहीं परीक्षा बोध से फंसता है, तो परीक्षा बोध ही पढ़ेंगे, ठीक है। वहाँ पे अलग अलग है, परीक्षा सार अलग मिलता है, परीक्षा परीक्षा बोध नहीं मिलता है शायद, वहाँ परीक्षा सार मिलता है कॉलेज में, ठीक है। तो यहाँ पे परीक्षा बोध आपको प्रोवाइड हो रहा है तो परीक्षा बोध को पढ़ो, ज़्यादा बेटर है। तो 101 प्रश्न अगर आप पढ़ना चाहते हो तो ये बेफिजूल है, आपके लिए कोई मतलब नहीं है। और इसी तरह से देखो, हिंदी भाषा में अनुवाद वाला जो उत्तर है उसको भी अगर आपको लिखना है तो इसमें कितना पढ़ना है मैं आपको दिखाता हूँ। टोटल प्रश्नों की सूची देखो, इसमें भी ये मजाक कर दिया है, पचास प्रश्न पढ़ना है, चलो पचास से कम है, पढ़ लेंगे इसे, ठीक है, इसमें दिक्कत नहीं है। लेकिन ये ये भी कह रहा है कि ये जो प्रश्न है यहाँ पे देखो कुछ इस प्रकार से भी दिया हुआ है, ठीक है, ऐसे भी प्रश्न आ सकते हैं कह रहे हैं, जबकि यहाँ से एक प्रश्न नहीं आएगा। और ये कहाँ से, ये प्रश्न जो है कहाँ पे अटेम्प्ट होगा, ये प्रश्न संभावना संभावना अगर अटेम्प्ट हो जाए ना, हो जाए तो मैं ये कह सकता हूँ कि ये होगा नहीं, ये आएगा नहीं, ये जबरदस्ती यहाँ पे ना इसे घुसेड़ दिया है यहाँ पे, तो इसे आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल मैं देखूंगा कि कौन-कौन से प्रश्न आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो चौथा टॉपिक भी बना दिया है इसमें, जो प्रश्न नहीं आते उनको टॉपिक बनाने का कोई मतलब नहीं है। मैं देख रहा हूँ, मैं प्रश्न बैंक और सूची को भी देख रहा हूँ, जो जो प्रश्न आते हैं जिसके टाइप हैं, ठीक है। इसके बाद सुभाषितानी, ये तो आप बना लोगे, दो याद करने हैं आपको, ठीक है, दो दो नंबर का रहेगा, ये सबसे सरल है, दो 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 याद करना है और दोनों को बनाना है। इस तरह से प्रश्न नहीं आते, जो सेकंड प्रश्न दिखाई दे रहा है ना वैसा प्रश्न नहीं आता, ये बेफिजूल है। दो आपको सुभाषितानी आएगा और उनको हिंदी अनुवाद करने के लिए आ सकता है, ये आ सकता है, इसलिए तीन सुभाषितानी याद कर लेना, ठीक है। और इसी तरह से, और ये ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, ये फालतू है, और श्लोक आएगा, श्लोक भी आपको याद करना है, जिसे हम सुक्ति कहते हैं ना, नहीं सुक्ति श्लोक अलग कर दिए, सुक्ति है ये, ठीक है। तो सुक्ति आएगा तो कम से कम चार याद कर लेना, चार सुक्ति आएगा तो पाँच याद कर लेना। अगर एक रिपीट हो गया कोई में तो आपको क्या करना है, याद करके रखना है, तो चार पाँच सुक्ति याद कर लेना। तो ये पांच सुक्ति है, इसमें यहाँ पे बहुत सारे हैं, इनको याद, इनको नहीं देखना है आपको, सिर्फ पांच सुक्ति याद करना है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे टॉपिक अलग-अलग तरीके से दिया है, तो मैं आपको इसी तरह से बताऊंगा कि आपको पढ़ाई कैसे करना है। फिलहाल अभी मैं कुछ भी नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको दिखा रहा था कि ये, ये प्रॉब्लम हो रहा है, इस प्रॉब्लम की वजह से आपकी आईएमपी सूची आने में थोड़ा सा लेट हो रहा है।